नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। यह विशेषकर रेलवे, सीआईएसएफ, ssc, यूपी पुलिस और ट्रांसलेटर के लिए बहुत आवश्यक है। आसान शब्दों में यदि हम बात करें तो कोई भी नाम संज्ञा होता है। व्यक्ति का हो सकता है, वस्तु का हो सकता है, स्थान का हो सकता है, भावना का होता है या फिर किसी जानवर का हो सकता है। जो भी नाम है वो संज्ञा है। बनावट के अनुसार संज्ञा के तीन भेद हैं। पहला है रूढ़। रूढ़ मतलब जिन शब्दों के खंड किए जाएं, जैसे मान लीजिए राम लेते हैं, राम को अलग अलग करें तो उनके अलग अलग खंडों का कोई अर्थ ना निकले। दूसरा है यौगिक। यौगिक अर्थात दो या दो से अधिक शब्दों के योग से जो शब्द मिले, जैसे पाठशाला, घुड़सवार, महादेव, इस तरह के शब्द। योग रूढ़ ऐसे शब्द होते हैं दो अलग अलग शब्द मिल करके तीसरा भाव दें। जैसे मान लीजिए लंबोदर, लंबा और उदर मिलता है तो इसका शाब्दिक अर्थ तो लंबा पेट वाला होगा, लेकिन उसका तीसरा अर्थ निकला वह है गणेश। इसी तरह पीताम्बर, पीला वस्त्र पहनने वाला, तो वो अर्थ निकल के आता है विष्णु, और ये एक तरह से बहुव्रीहि समास भी है। संज्ञा के कुल पांच भेद होते हैं, यानी कि अपने अपने वर्णना के अनुसार हम इसको पांच रूपों में बांट सकते हैं। सबसे पहला आता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा अर्थात किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, इसमें समुद्र हो सकता है, नदी हो सकती है, पर्वत हो सकता है, इन सब का नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा अर्थात किसी भी जाति का नाम, यानी कि जाति प्राणी का जाति कह सकते हैं, वस्तु की जाति कह सकते हैं, या जो भी इस तरह की चीज़ें हैं उनको जातिवाचक संज्ञा में रखा गया है। उदाहरण के लिए लड़का हो, गाय हो, पशु हो, ये सब चीज़ें जातिवाचक में आता है। अगला है भाववाचक संज्ञा। भाव यानी कि गुण, भाव, स्वभाव, या यह कह सकते हैं अवस्था भाव में होता है। भाववाचक संज्ञा की एक विशेष पहचान है कि इसे छू नहीं सकते, खाली महसूस कर सकते हैं, देखा भी नहीं जा सकता। जैसे मान लीजिए लड़कपन है, बुढ़ापा है, जवानी है, वृद्धावस्था है, ये सब चीज़ें। अगला है समूहवाचक। एक ही जाति के व्यक्तियों या वस्तुओं का जो समूह होता है वह समूहवाचक संज्ञा में गिना जाता है। जैसे व्यक्तियों का समूह है दल, गिरोह, झुंड, या फिर वस्तुओं का पुंज, मंडल, गुच्छ, घौद, इस तरह की चीज़ें जिससे व्यक्ति, वस्तु के समुदाय या समूह का बोध हो। जैसे फौज, भीड़, ये सब चीज़ें आपको समूहवाचक में आती हैं। हम लोग कई बार समूहवाचक और जातिवाचक में कंफ्यूज होते हैं, लेकिन ध्यान रखें जैसे लड़कों का गिरोह है वह समूहवाचक में आएगा, पर लड़का है वो समूहवाचक में नहीं आएगा, वो जातिवाचक में आएगा। अगला और सबसे अंतिम है द्रव्यवाचक। द्रव्य यानी कि नाप तोल की जाने वाली वस्तु, धातु या द्रव्य पदार्थ जो हो वो इसमें आते हैं।
इसे पदार्थवाचक संज्ञा भी कहा जाता है और इसका सबसे अच्छा पहचान है वह है द्रव्य या पदार्थ का बोध हो, और सबसे बड़ी बात है जिसे तौला या मापा जा सके पर गिना ना जा सके। जैसे मान लीजिए धातुओं का नाम सोना, लोहा, चांदी, खाने पीने वस्तुओं का नाम रोटी, सब्जी, ककड़ी, इस तरह की चीज़ों को अगर हम तौल सकते हैं या माप सकते हैं तो द्रव्यवाचक में है। अगर हम तौलते और मापते नहीं हैं, गिनते हैं, तब वो किसी और रूप में जाएगा। इस संज्ञा के बारे में आम जानकारी। मैंने कई परीक्षाओं के प्रश्न पत्र का संकलन किया और उसकी समीक्षा में देखा कि अक्सर भाववाचक संज्ञा के बारे में ही पूछा जाता है। कोई संज्ञा दी गई होती है और उसमें पूछा जाता है यह किस तरह का संज्ञा है, या फिर आपको संज्ञा से भाववाचक संज्ञा या विशेषण से भाववाचक संज्ञा में बदलने के लिए कहा जाता है। उसके उदाहरण आप आगे देखेंगे। यहाँ देखिए जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा में हम बदल रहे हैं। इसके लिए शब्दों में, जातिवाचक शब्दों में त्व, पन, पा, रा, ई आदि प्रत्यय लगाते हैं। प्रत्यय यानी कि अंग्रेजी से देखें तो सफिक्स और प्रीफिक्स होती है। जैसे मान लीजिए स्त्री है, स्त्री में त्व लगा दिए स्त्रीत्व हो गया, लड़का में पन लगा दिए लड़कपन हो गया, बचपन हो गया, पात्र में ता लगाए पात्रता, पंडित में ई लगाए पंडिताई, मित्र में मित्रता, इस तरह से इन्हें बना सकते हैं। अगला है विशेषण से भाववाचक संज्ञा। विशेषण यानी कि जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। जैसे लघु हो गया, एक हो गया, लाल हो गया, इसमें भी हम ता, ली, ता, य इस तरह के प्रत्यय का प्रयोग करके बना सकते हैं। जैसे लघु में लगाए लघुता, एक में एकता, लाल में लाली, गंभीर में ता लगा के गंभीरता या गांभीर, भावुकता, या इस तरह के शब्दों से बना सकते हैं। अब देखिए क्रिया से हम भाववाचक संज्ञा में कैसे बदलेंगे। क्रिया यानी कि किसी काम का करना या होना पाया जाए, जैसे खोजना, बोलना, झूलना, चमकना, जोड़ना, इस तरह के शब्दों में से हम प्रत्यय ना हटा देंगे। खोज, बोल, झूला, चमक, जोड़, इस तरह से हम इसमें से भाववाचक संज्ञा बना सकते हैं। मूल रूप से जिससे भाव और अवस्था प्रकट हो वह भाववाचक संज्ञा होता है, और किसी से भी जब आप परिवर्तित करते हैं तो वो भाव रहता है। चलिए अब अगले सत्र में संज्ञा का सही प्रयोग अर्थात वाक्यों में और अनुवाद में कैसे हो, इस पर चर्चा होगी। अगर अच्छा लगा हो तो थम्स अप करके आप हमें बताइए पसंद है, फिर आगे हम अच्छी चीज़ें लाएंगे।